कहता है लॉन्ग स्ट्रेट वायर, एक बहुत लॉन्ग स्ट्रेट वायर है जिसमें कुछ करंट हमें फ्लो हो रही है और प्रोड्यूस मैग्नेटिक फील्ड इतना weber per metre square at perpendicular distance 5 centimetre from the wire. चलो एक ले लेते हैं लॉन्ग स्ट्रेट वायर। ये एक लॉन्ग वायर है जिसमें करंट फ्लो रही है, इससे परपेंडिकुलर डिस्टेंस पर आपको चले गए, तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस पे 5 सेंटीमीटर पे चले गए, जो कि आर डिस्टेंस मान लेता हूं मैं। कोई पॉइंट पी लोकेटेड है, ये है पॉइंट पी बच्चों। कहता है मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस, इस पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू इतनी दी हुई है। An electron situated 5 centimeter from the point move with velocity v toward the wire along the perpendicular to it. मतलब यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन्स इधर आ रहा है, परपेंडिकुलर वेलोसिटी से मूव कर रहा है जस्ट इस पॉइंट P पर, जहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड भी वैल्यू है, इसकी वेलोसिटी भी दी हुई है इलेक्ट्रॉन की। तो कहता है force experience by the electron, और इलेक्ट्रॉन पे चार्ज इतना होता है। हम्म, समझने की कोशिश करना, एक वायर है, इस वायर से हम सबको पता है कि वायर का जो मैग्नेटिक फील्ड है वो रिंग के फॉर्म में है, और बोर्ड के प्लेन में देखोगे तो क्रॉस है जो बोर्ड के अंदर है, और ये एक वेरिएबल मैग्नेटिक फील्ड है, हर पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू अलग अलग है प्यारे बच्चों। तो यहाँ पर भी हर पॉइंट पे, तो जैसे इलेक्ट्रॉन मूव करेगा magnetic field velocity, magnetic field वो सर्कल में मूव करने लगेगा। तो जिस इस पॉइंट पर उसकी वेलोसिटी तो बदल जाती है, स्पीड तो कांस्टेंट रहता है, बट इस पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू जो दी हुई है उस वक्त उस पर कितना फोर्स लगेगा वो हमें निकालना है, क्योंकि उसके बाद जो होगा वो अगर इधर आएगा वैसे, ठीक है, अगर ऐसे छोड़ोगे यहाँ से देखो मैग्नेटिक फील्ड इधर है और ये इलेक्ट्रॉन भी वेलोसिटी से इधर चाहिए, तो भी क्रॉस बी, तो भी क्रॉस बी फोर्स नीचे लगा, मतलब ये फोर्स नीचे, तो इलेक्ट्रॉन के केस में फोर्स ऊपर, तो यहाँ से ऐसे छोड़ोगे तो इस टाइप से ऐसे सर्कल में जाएगा, इस टाइप से सर्कुलर प्लेन में मूव करेगा, तो उस सर्कुलर प्लेन में मूव करता रहेगा जो कि एक कांस्टेंट यहाँ से डिस्टेंस पे सर्कल का प्लेन इस टाइप से आएगा, ठीक है। तो उस पर मैग्नीट्यूड ऑफ जो फोर्स है वो तो डिस्टेंस कांस्टेंट है यहाँ सर्कुलर प्लेन का इस टाइप से, तो मैग्नीट्यूड ऑफ द फोर्स है वो तो कांस्टेंट रहेगी बट डायरेक्शन वेरिएबल है। तो उस फोर्स की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी Q B B sine theta. Theta किसके किसके बीच का एंगल है, वेलोसिटी और मैग्नेटिक ऑब्वियसली 90 डिग्री है, तो सबकी वैल्यू रख दो। चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन 1.6 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन कूलम, और वेलोसिटी कितनी है, तो वेलोसिटी आपको दी हुई थी यहाँ टेन की पावर सेवन, और मल्टीप्लाइड कर दूं प्यारे बच्चों मैग्नेटिक फील्ड से जो कि टू इंटू टेन की पावर माइनस फोर था, तो हमें इस डिस्टेंस की ज़रूरत है नहीं, तो यहाँ से कैलकुलेट कर लोगे तो 3.2 और ये 19 और ये 4, ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री में सेवन, टेन की पावर सिक्सटीन आ जाएगा, माइनस सिक्सटीन न्यूटन। ये एक कांस्टेंट फोर्स उस पर लगेगा मैग्नीट्यूड में।